आप सभी लोग जानते होंगे की पूरवदिसा का महत्व क्या है और इसी को हम बास्तु साथ से जानते हैं की किन कीन चीजों से हमें भाई दे और किन कीन चीजों से हमें नुक्सान हो सकता है पूरवदिसा का तत्व लकडी है या हमारे खून के रिष्टों को प्रभावित करता है बर्तवान में एबम पूर जनों से समंधित है इनके अतिरिक्त या छित हमारे जीवन में महत्पून अस्थान रखने वाले प्रभावसाली बेक्तियों एबम अधिकारियों के हमारे आदतों और लतों को भी नियंदित करता है नई योजनाओं एबम प्रेड़नाओं का निर्मान करता है अगर पूरवदिसा कटी हुई है या मिशिंग है तो परिवारिक समंध में अनुराग परेम या उत्सह की कमी आ जाती है दूरियां बढ़ने लगती है और किसी नए का अधिकार को प्राडम करने से कई प्रकार की बाधाय उत्पन होती है ऐसे सिती में कटे हुए छेत्र में गोल पत्तियां वाले पौधे लगा कर इस छेत्र को शंपूर्ण करें अगर पूरवदिसा बड़ी हुई है तो इस छेत्र भागशाली माना जाता है एबम इस घर या कारियाले में काम करने वाले बेक्तियों को अपने कारे में सदेव सफलता मिलती रहती है नई योजनाओं को बनाने में एवम पूर्ण करने की प्रेड़ना मिलती है अधिकारियों एवम परिवार को समंद में मधुरता एवम उत्सा का सामावेस होता है परिवार के सामें लगाएं जो आपके पेड़ना इस्तरोत है या आप भी उन चित्र में हैं तो उनके गुन बहुत तेजी से आप में आने लगेंगे और उनके आसिरवाद से आप सफलता के सिड़ियां चड़ते चले जाएंगे सराब की आदद छुडाने के लिए अपवड लेंब का उपयोग करें उपर की और रोसनी फैलने वाले लेंब को घर की पूरब दिसा में लगाकर जलाकर रखने से सराब पेने वाले बेक्ती के हिर्दे में परकास खाउदे होता है और धीरे धीरे वो सराब लट से मुक्ति प प्राब्ति करने के लिए पूरब दिसा में 120 पक्षियों का चित्र अवस लगाएं पूरब दिसा में लगा या चित्र जीवन प्रयत्न आपको और आपके बच्चों को धन और सम्मान प्राब्त करने की उर्जा बदान करता है या चित्र आपके सवहाव में नर्मता और के लिए पूरब दिशा में शंगित उत्पन करने वाला कोई यंद्र, रेडियो, म्यूजिक, सिस्टम, आदी, धीमी आवाज में चला देने से आपको किसी प्रभावशालिस शक्ति, अपने अधिकारी, गुरू या परिवार में से ही किसी की मदद प्राप्त होती रहेगी। बुरी लट को छुडाने के लिए पूरब दिशा में साथ सातीन सोस्त पौधे रखें। पूरब दिशा में रखे हुए पौधे को शमान से अधिक पानी के वसकता होती है। और यह पौधा जितना पानी ग्रहन करके बुरी लट को छुडाने के लिए उतने ही उर्जा का निर्मान करेंगे धीरे धीरे पानिग्रहन करने की मात्रा कम होती जाएगी और आपकी अलत छुट जाएगी इन इन उपायों से बुरे प्रभाव से बचे रहेंगे और आपके घर भी सुन्दर दिखेंगे